दोस्तों, बचपन में हमें अक्सर खेलते खेलते कभी ना कभी किसी जंग लगे लोहे से चोट लगी जाती थी। बड़े होने के बाद भी इस तरह की खरोच या चोट हमें अक्सर लगती रहती है और हमें टीटी इंजेक्शन की याद आती है। नहीं तो आपको किसी ना किसी ने ये जरूर कहा होगा कि अरे तुम्हें तो जंग लगे लोहे से चोट लग गई है और अब तो तुम्हें टीटी या टिटनस का टीका लगवाना ही पड़ेगा। दोस्तों, ऐसा मोस्टली हम सभी के साथ हुआ है, पर हमेशा हर चोट पर टिटनस का टीका लगवाना पड़े ऐसा भी जरूरी नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि tetanus vaccine कब कब लगवाया जाता है और कब कब जरूरी नहीं होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर ऋषभ शर्मा ThyDoc Health पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, क्यों ना सबसे पहले ये जानें कि टीटी क्या है और टिटनस की बीमारी से बचाव क्यों जरूरी होता है। टीटी या टिटनस टॉक्सॉइड वैक्सीन में टिटनस करने वाले टॉक्सिन होता है जिसे लैब में निष्क्रिय या इनएक्टिव कर दिया जाता है, जिसे टॉक्सॉइड कहते हैं, यानी टॉक्सिन जैसा है पर ये टॉक्सिन नहीं है, यानी ये शरीर में टिटनस के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता को एक्टिवेट करता है पर टिटनस की बीमारी नहीं करता है। दोस्तों, टिटनस एक काफी गंभीर बीमारी है जिससे मरीज के सेंट्रल और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम यानी कि तंत्रिका तंत्र पर असर होता है और पूरे शरीर में सर से पैर तक स्पाज्म होने लगता है, यानी ऐंठन होने लगती है। इसलिए टिटनस की बीमारी को लॉक जॉ के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस बीमारी में मरीज के जबड़े में स्पाज्म हो जाता है, जबड़ा खुल नहीं पाता है। आज तक काफी कम टिटनस के मरीज को दोस्तों बचाया जा सका है, क्योंकि टिटनस की बीमारी का कोई इलाज नहीं है। इसलिए असल में इस बीमारी से बचाव ही दोस्तों इसका इलाज है। और इस बीमारी से बचने का दोस्तों एक ही उपाय है और वो है tetanus vaccine. भारत में नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत टीटी या tetanus vaccine गर्भवती महिलाओं से लेकर शिशु से लेकर बड़ों तक को दोस्तों लगता है। भारत में टीकाकरण अभियान में जन्म के बाद बच्चों को टिटनस का टीका लगाया जाता है और ये टीका बच्चों को बचपन में ही तीन डोज में दिया जाता है। पहला है जन्म के छह हफ्ते बाद, दूसरा दस हफ्ते बाद और दोस्तों तीसरा चौदह हफ्ते बाद। इस तरह बच्चों का प्राइमरी वैक्सीनेशन होता है और इस प्राइमरी वैक्सीनेशन के तीन साल बाद टिटनस का चौथा टीका लगता है और इसके बाद पांचवा डोज दिया जाता है तेरह से अठारह साल की उम्र के बच्चों में, जिसे बूस्टर डोज कहते हैं। बचपन में ही टिटनस से बचाव के लिए दोस्तों टीकाकरण कर दिया जाता है, पर ऐसे अडल्ट्स जिनका किसी कारण से बचपन में टीकाकरण नहीं हुआ है उन्हें भी ये टीका दोस्तों दिया जाता है। अडल्ट्स में शुरू में तीन डोज दिए जाते हैं एक एक महीने के अंतराल पर। उसके बाद चौथा डोज तीसरे डोज के दस साल के बाद और पांचवी डोज चौथे डोज के दस साल के बाद दिया जाता है।
इसी तरह से दोस्तों गर्भवती महिला और होने वाले बच्चे को टिटनेस की बीमारी से बचाने के लिए टिटनेस का पहला टीका लगाया जाता है जैसे ही प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तब, और उसके बाद दूसरा टीका लगाया जाता है पहले टीके के चार हफ्ते बाद। तो टिटनेस से बचाव के लिए प्रेगनेंसी से ही टीकाकरण कराने का हमारे देश में दोस्तों प्रावधान है। दोस्तों टिटनेस की बीमारी अक्सर बैक्टीरिया के स्पोर से होती है, यानी कि जब ये स्पोर किसी तरीके से हमारे शरीर में पहुंचता है तो एक बीज की तरह स्पोर के खोल को तोड़कर उगने लगता है और टिटनेस की बीमारी ये करता है। और यह स्पोर क्योंकि एक प्रोटेक्टिव कवच से कवर्ड होता है, इसलिए हर जगह किसी भी स्थिति में दोस्तों ये सर्वाइव कर सकता है और हर जगह मिल सकता है। बस दोस्तों इसे ऑक्सीजन पसंद नहीं होती है और यह ऐसा बैक्टीरिया है जो ऑक्सीजन के अभाव में बढ़ता है। आइए बात करते हैं कि और कब कब और किस किस को टिटनेस का टीका लगवाने की जरूरत पड़ती है। यानी कि अगर आपको कभी कोई चोट लग जाए तो आपको टिटनेस का टीका लगवाना है या नहीं है, तो ये दो बातों पर निर्भर करता है। पहला, आपको पहले टिटनेस के सारे टीके लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए हैं, और दूसरा, आपकी चोट हाई रिस्क चोट में आती है या फिर लो रिस्क चोट में आती है। यानी उस व्यक्ति को अनइम्यूनाइज्ड माना जाता है जिसने तीन से कम टीके लगवाए हुए हैं, जिसे पता नहीं है कि उसे कितने टीके लगे हैं। और टिटनेस से इम्यूनाइज्ड व्यक्ति उसे माना जाता है जिसने तीन से ज्यादा टीके लगवाए हुए हैं। दोस्तों अब बात करते हैं चोट या घाव की। उन घावों को टिटनेस के लिए लो रिस्क या कम खतरे वाला माना जाता है जो हल्की चोट है या और चोट ज्यादा गंदी भी नहीं हुई है। हाई रिस्क चोट या घाव वो होते हैं जहां किसी चीज से, जैसे कि कील या किसी और नुकीली चीज से स्किन में पंचर हो गया है, चोट से त्वचा पूरी तरह छिल गई है, जैसे कि अक्सर एक्सीडेंट्स में देखा जाता है। घाव बहुत ही गंदा है, यानी कि चोट लगने के बाद घाव मिट्टी या किसी और ऐसी चीज से गंदा हो गया है। अगर युद्ध में सैनिक मिसाइल से जख्मी हो गए हैं या एक्सीडेंट के दौरान गाड़ी के टायर के नीचे आने से क्रश इंजरी हुई है, या बर्न के मरीज यानी जो आग से जल गए हैं। इसके अलावा जिन्हें आदमी या किसी जानवर ने काटा है या फिर बहुत तेज ठंड से फ्रॉस्ट बाइट हुआ है, ये सब तरह की चोट, जख्म और घाव हाई रिस्क ग्रुप में आते हैं, यानी इन जख्मों में टिटनेस होने का दोस्तों खतरा है। अगर कोई व्यक्ति अनइम्यूनाइज्ड है और उसकी चोट लो रिस्क चोट है, यानी जिन्हें पूर्व में तीन से कम टिटनेस के टीके लगे हैं, उन्हें हल्की और साफ चोट लगी है, तो ऐसे व्यक्ति को टिटनेस का टीका लगना चाहिए। पर अगर अनइम्यूनाइज्ड व्यक्ति को हाई रिस्क चोट लगी है तो ऐसे व्यक्ति को ना सिर्फ टिटनेस का टीका लगना चाहिए बल्कि उसे ह्यूमन टिटनेस इम्यूनोग्लोबुलिन यानी कि एच टी I जी भी मिलना चाहिए। दोस्तों अगर व्यक्ति इम्यूनाइज्ड है यानी उसे तीन से ज्यादा टिटनेस के टीके पहले लगे हुए हैं और ऐसे व्यक्ति को लो रिस्क चोट लगती है तो ऐसे व्यक्ति को भी टिटनेस का टीका तब लगना चाहिए अगर उस व्यक्ति को टीकाकरण में लास्ट टिटनेस का टीका लगे हुए है दस साल से ज्यादा हो गए हैं। इसी तरह अगर इम्यूनाइज्ड व्यक्ति को हाई रिस्क चोट लगती है तो टिटनेस का टीका उसे लगाया जाता है। तब अगर उन्हें लास्ट टिटनेस का टीका लगे हुए पांच साल से ज्यादा हो गए हैं, तब जहां भी टिटनेस का टीका लगना है वहां मरीज को यह टीका चोट लगने के बाद जल्दी से जल्दी लग जाना चाहिए। दोस्तों, अगर मरीज अस्पताल में लेट भी आता है तो भी अस्पताल पहुंचने और मरीज की चोट की जांच के बाद टिटनेस का टीका जल्द से जल्द लगना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर मरीज अस्पताल से देर से पहुंचा है तो टिटनेस का टीका उसे ना लगाया जाए, ये दोस्तों बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर मरीज के इम्यूनाइजेशन और चोट के अनुसार मरीज को टीका लगना चाहिए तो उसे दोस्तों टीका लगाना ही है आपको। एच टी I जी मरीज को इक्कीस दिन तक भी लगाया जा सकता है। टिटनेस के टीके के साथ ये भी जरूरी है कि चोट लगने के बाद घाव की अच्छे से सफाई हो और अगर मरीज को सर्जिकल उपचार की जरूरत है तो वो भी दोस्तों उसे समय पर मिले। दोस्तों, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे एड्स है या कोई व्यक्ति एच I V positive है और उसे चोट लगी है तो ऐसे व्यक्ति में पहले का टीकाकरण और घाव का रिस्क देखना जरूरी नहीं होता है। ऐसे व्यक्ति में एच टी I जी ही लगना चाहिए। आशा है दोस्तों इस जानकारी से आप अगली बार टिटनेस का टीका समय पर लगवा पाएंगे और इस जानकारी से किसी और की भी मदद कर पाएंगे। बाकी आप हेल्थ और मेडिकल से जुड़ी और भी जरूरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और भारत के सर्वश्रेष्ठ डॉक्टर से संपर्क करने के लिए आप ऊपर दिए गए नंबर पर कॉल करें। धन्यवाद।